जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nokari Khabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की तरफ से आ चुकी साल 2022 के लिए दो नए Notification के बारे में, जहां पे आप सभी के लिए अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर भर्तियों के Notification के साथ ऑनलाइन फॉर्म भरने के लिए लिंक भी एक्टिवेट कर दिए गए हैं। कंप्लीट जानकारी ऑफिशियल Notification के माध्यम से दूंगा। दोनों Notification को डाउनलोड करेंगे, जहां पे आपको एमटीएस की, पोस्टमैन की और मेल गार्ड के पदों पर भर्तियों के Notification देखने को मिलने वाले हैं। आप लोग यहां पे देख सकते हैं, government of India ministry of communication department of post की तरफ से यहां पे Notification देखने को मिलेंगे, जहां पे पहला Notification एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ का होने वाला है। तीनों Notification यहाँ पे आपको दिखाए जाएंगे, तीनों पोस्ट वैकेंसीज के रिकॉर्डिंग। और इसके अलावा आपको बता दें कि अगर आप लोग 10वीं पास हैं, 12वीं पास हैं और इससे पहले वाली भर्तियों के लिए आवेदन किया था, जहां पे आपको पोस्ट ऑफिस की तरफ से जीडीएस की वैकेंसियां थी और उसके अंदर मेरिट के हिसाब से आपका चयन नहीं हो पाया है, आप लोग एग्ज़ाम देना चाहते हैं और उसके बाद ज्वाइन करना चाहते हैं, तो बहुत ही बड़ा मौका आ चुका है। इस बार आपको एग्ज़ाम देखने को मिलेगा और इसके लिए आपको पहले आवेदन करना होगा और फिर तैयारी करनी होगी, फिर आपको एग्ज़ाम देना होगा। कंप्लीट प्रोसेस के बारे में बात करेंगे, रिक्वेस्ट होगी वीडियो को आखिरी तक देखें ताकि आपको Notification में दी गई जानकारी समझ में आ सके। और बिना वीडियो को लाइक किए चैनल को सब्सक्राइब किए मत जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको इंडिया पोस्ट वैकेंसी की अपडेट सबसे पहले दी जाती है। तो इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहले हम लोग इसको ओपन करते हैं, कंप्लीट आपको बताते हैं। यहाँ पे देखिए, पहले नोटिस के अंदर बताया गया है कि department of post multitasking staff recruitment है रूल्स 2022। और इसके बाद जब आप लोग यहाँ से नीचे आएंगे तो बोला गया था कि 1/10/2022 से 30/10/2022 के बीच में Notification India post dot government dot in की वेबसाइट पे पब्लिक कर दिया जाएगा। उसके बाद जब आप लोग यहाँ से नीचे आएंगे तो यही सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी। Notification है department of post ministry of communication government of India new Delhi की तरफ से, यहाँ पे आपको एमटीएस की वैकेंसियाँ मिलेंगी। यहाँ पे आपको पॉइंट्स में बताया गया है कि आपको किस सेक्शन के अंदर कौन सी चीज़ें देखने को मिलेंगी। आगे आपको एज के बारे में, क्वालिफिकेशन के बारे में, पे लेवल यानी वेतन के बारे में और डिसक्वालिफिकेशन पर्सन के बारे में जानकारी देंगे, तो आप लोग देखते रहिएगा। यहाँ से जब आप लोग इस पेज पे आएंगे तो नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको शेड्यूल देखने को मिलेगा। मैं तीन अलग-अलग शेड्यूल दिखाऊंगा जो कि तीन अलग-अलग पोस्ट वैकेंसीज के होने वाले हैं। इसके अंदर साफ-साफ बताया गया कि जो आपकी पोस्टें रहेंगी वो एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की रहेंगी। नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पदों पर भर्तियां होनी हैं, जहां पे आपको ग्रुप सी की पोस्टें मिलेंगी। लेवल एक मतलब कि यहाँ पे उन्नीस हज़ार सौ रुपये से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक वेतन रहेगा, या यहाँ पे उन्नीस हज़ार सात सौ हो सकता है। इसके बारे में आगे आपको कंफर्म डिटेल दी जाएगी, तो ध्यान रखिएगा। सैंतीस हज़ार पाँच सौ।
उनतालीस पोस्टें हैं एमटीएस के लिए, जहां पे केवल और केवल एजुकेशन क्वालिफिकेशन टेंथ पास यानी कि दसवीं पास यहाँ पे रखा गया है। जो केवल दसवीं पास कैंडिडेट है वो यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। No education qualification is required for direct recruitment of GDS and casual labourers. और इसके बाद यहाँ पे देखें आप लोग आपकी एज क्या होनी चाहिए, तो 18 से लेकर 25 साल का और छूट मिलेगी 5 साल का, तो 18 से 30 साल का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकता है। तो ये Notification में साफ साफ सारी चीज़ें मेंशन करी गई हैं। इसको आपको डाउनलोड करके चेकआउट करना होगा। कैसे डाउनलोड करेंगे इसके बारे में आपको आगे जानकारी दी जाएगी, बस आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा। तो यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें बताई गई हैं, आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं। अभी हम जब दूसरा Notification ओपन करेंगे दूसरी वैकेंसीज़ का, तो आपको कंफर्म जानकारी मिल जाएगी। पहले आप लोग इसको देख लीजिए, बाद में मैं दोबारा इस Notification को ओपन नहीं करूँगा। एमटीएस की पोस्टें हैं, सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पोस्टें हैं, जहां पे लेवल एक में वेतन दिया जाएगा। दसवीं पास कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं और 18 से लेकर 25 साल छूट के साथ में 30 साल आपकी उम्र होनी चाहिए। तो ये चीज़ें क्लियर हो गई। अभी हम चलते हैं यहाँ पे पोस्टमैन और मेल गार्ड के Notification को डाउनलोड करके ओपन कर लेते हैं। तो दोस्तों हमारा दूसरा बड़ा Notification भी ओपन हो चुका है। इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं government of India ministry of communication department of post. और इसके बाद यहाँ पे देखिए आपको डेट्स भी बताई गई है कि पंद्रह ग्यारह दो हज़ार बाईस यानी कि पंद्रह नवंबर के दिन ये Notification आउट किया गया है। Notification का मैटर क्या है यहाँ पे देखें, department of post postman and mail guard recruitment है, रूल है 2022 के रिकॉर्डिंग। और यहाँ पे आपको पोस्टमैन और मेल गार्ड की भर्तियाँ देखने को मिलेंगी। ये Notification यहाँ पे चौदह बारह दो हज़ार बाईस यानी कि चौदह दिसंबर तक India post dot government dot in के वेबसाइट में अवेलेबल हो जाएगा। यहाँ से जब आप लोग नीचे आएंगे तो देख सकते हैं government of India ministry of communication department of post. यहाँ पे ध्यान रखिएगा, कुछ चीज़ें मैं आपको बताऊंगा जो कि बार बार देखने को नहीं मिलेंगी और कहीं और देखने को नहीं मिलेंगी, इसी चैनल पे मिलेंगी। शेड्यूल देखिए, मैं वैकेंसियाँ आउट होने के पहले मुझे Notification मिला है, मैं आपको यहाँ पे जानकारी दे देता हूँ ताकि आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। जो शेड्यूल यहाँ पे बना है पोस्टमैन की वैकेंसीज का, यहाँ पे आपको टोटल उनसठ हज़ार निन्यानवे पोस्टें मिलेंगी। इससे पहले एमटीएस था जहां पे सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पोस्टें थी, यहां पे आपको उनसठ हज़ार निन्यानवे पोस्टें मिल रही हैं। स्टार है यानी कि इसके अंदर बदलाव हो सकता है। ग्रुप सी की ही पोस्टें हैं और लेवल तीन में वेतन मिलेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का। काफ़ी अच्छा वेतन है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। देन बात करें अगर यहाँ पे एज के बारे में, एज आपको एमटीएस से दो साल ज़्यादा देखने को मिलेंगी। अठारह से सत्ताईस साल का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकता है। लेकिन ध्यान रखिएगा यहाँ पे एजुकेशन के अंदर कुछ चीज़ें हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ।
पोस्टमैन की वैकेंसी, इसके लिए आपका बारहवीं पास चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो टेंथ पास कैंडिडेट हैं और जो ऑलरेडी जीडीएस के पदों पर काम कर रहे हैं, जिनका सिलेक्शन हो गया, वो कैंडिडेट भी यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। तो दसवीं पास वाले वो कैंडिडेट आवेदन करेंगे जो जीडीएस की पोस्ट पर काम कर रहे हैं। थोड़ा बहुत आपको कंप्यूटर में काम करने का नॉलेज होना चाहिए, बारहवीं पास होने चाहिए या दसवीं पास है तो जीडीएस के पोस्ट पे काम करते होने चाहिए, या फिर आपको थोड़ा बहुत कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। अदर क्वालिफिकेशन के अंदर आपको लोकल लैंग्वेज का नॉलेज जरूर से होना चाहिए। अठारह से सत्ताईस साल पाँच साल छूट मिलेगी, तो अठारह से बत्तीस साल की उम्र होनी चाहिए। ये आप लोगों ने देख लिया। अभी एक और पोस्ट बची हुई है जो कि है आपके पोस्ट गार्ड के बाद, यहाँ पे पोस्टमैन के बाद मेल गार्ड की, जहाँ पे आपको एक हज़ार चार सौ पैंतालीस पोस्टें मिलेंगी। जब आप लोग इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे सेकंड नंबर जो पॉइंट है, मैं थर्ड Notification की बात कर रहा था, वो मेल गार्ड की पोस्टें हैं। देखिए मेल गार्ड की चौदह सौ पैंतालीस पोस्टें दो हज़ार बाईस के लिए। वेतन सेम रहेगा इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये का, और ग्रुप सी की ही वैकेंसियाँ मिलेंगी, यहाँ पे देख सकते हैं। और इसके बाद जब आप लोग इसको स्क्रॉल करेंगे, नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा अठारह से सत्ताईस साल की एज, और बाकी पोस्टमैन की तरह ही बारहवीं पास कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन करेंगे। टेंथ पास कैंडिडेट वो कैंडिडेट होंगे जो जीडीएस की पोस्ट पे काम कर रहे हैं, उनको मौका दिया गया है कि वो लोग यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। और आपको थोड़ा बहुत कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए और अदर क्वालिफिकेशन में आपको लोकल लैंग्वेज का नॉलेज होना चाहिए, जहां से भी आप लोग आवेदन कर रहे हैं। इन सारी चीज़ों की डिटेल आपको कहां पे मिलेगी, Notification को कैसे डाउनलोड करेंगे, इसके बारे में आपको बता देते हैं ताकि आपका डाउट क्लियर हो सके। तो बस आप लोग इस वीडियो में बने रहिएगा, Notification को कैसे डाउनलोड करना है हम आपको बताते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं डाक विभाग की तरफ से आ चुकी साल दो हज़ार बाईस के लिए नई भर्तियों के बारे में, जहां पे आपको मैंने तीनों पोस्टों के अलग-अलग Notification दिखा दिए हैं और ये जल्दी आपको ऑनलाइन आवेदन के लिए देखने को मिलेंगे। ऑनलाइन आवेदन आप लोग आने वाली तीस दिसंबर तक कर पाएंगे। इस डेट को इंक्रीज भी किया जा सकता है, जहां पे आपको टोटल अंठानवे हज़ार तिरासी पदों पर आवेदन करना होगा। पोस्ट नेम की बात करें तो आपको एमटीएस यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की मिलेंगी, जहां पे वेतन सॉरी यहाँ पे आपका क्वालिफिकेशन दसवीं पास और टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस रहेंगी। पोस्टमैन के लिए बारहवीं पास और यहाँ पे आपको उनसठ हज़ार निन्यानवे पोस्टें मिलेंगी। मेल गार्ड के लिए भी बारहवीं पास और एक हज़ार चार सौ पैंतालीस पोस्टें मिलेंगी। पोस्टमैन और मेल गार्ड के लिए दसवीं पास कैंडिडेट भी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन एक रूल है कि उनको जीडीएस की पोस्ट पर सिलेक्शन पाना होगा। It means कि अगर आप लोग जीडीएस की पोस्ट पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं तो आप लोग यहाँ पे दसवीं पास कैंडिडेट भी पोस्टमैन और मेल गार्ड के लिए आवेदन कर सकते हैं। तो इतनी यहाँ पे recruitment है और यहाँ पे देख सकते हैं पोस्टमैन, मेल गार्ड और एमटीएस। मुझे नहीं लगता कि आज के ज़माने में कोई भी कैंडिडेट जो अठारह साल से ऊपर है और उसने अपनी बारहवीं पास नहीं करी होगी। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे तीनों ही पोस्टों के लिए आवेदन करना काफ़ी ईजी है। आगे Notification को डाउनलोड करने का लिंक दिया गया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर डाउनलोड करें। चलिए प्रोसेस के बारे में आपको जानकारी दे देते हैं।
तो दोस्तों आपको आवेदन करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, जहां पे आप लोग पोस्ट ऑफिस की तरफ से एम टी एस सैंतीस हज़ार पाँच सौ उनतालीस पदों का Notification डाउनलोड करेंगे। इसको डाउनलोड करने के लिए आपको स्क्रॉल करना होगा, सारी जानकारी रीड करनी होगी। यहीं पे आपको बीच में एक लिंक मिलेगा जो कि पोस्ट ऑफिस साठ हज़ार पाँच सौ चौवालीस पोस्टमैन और मेल गार्ड की वैकेंसी का है। क्लिक here पे क्लिक करके आप लोग Notification को डाउनलोड कर सकते हैं और नीचे आएंगे तो आपको इंपॉर्टेंट लिंक का सेक्शन मिलेगा, जहां पे आपको सारे Notification अवेलेबल मिलेंगे। आप लोग चाहें तो इनको यहां से डाउनलोड करके ओपन कर सकते हैं। तो काफ़ी इजी प्रोसेस है, आप लोग ज़रूर डाउनलोड करें। उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, जहां पे आपको ऑनलाइन फॉर्म फिलअप के बारे में जानकारी दी जाएगी। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।